नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि हमारे मुर्गियों के यहाँ पर बाल झड़ रहे हैं। हाँ दोस्तों, यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल कि मुर्गियों के बाल बहुत बड़े पैमाने पर झड़ रहे हैं। क्या आपके मुर्गियों के भी बाल झड़ रहे हैं? अगर आपके मुर्गियों के भी बाल झड़ रहे हैं तो क्या है इसका कारण, क्या है इसका उपाय, इसके बारे में सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए अब यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। यह वीडियो अंत तक देखते हुए यदि आपको यह वीडियो पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए जरूर इस वीडियो को यहां पर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए इस वीडियो की लिंक को यहां पर जरूर शेयर कर दीजिए। सब्सक्राइब अगर यदि आपका रहा होगा तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को मैं अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहां पर मानते हो तो कृपया चैनल को यहां पर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल कि हमारी मुर्गियों के बाल यहां पर झड़ रहे हैं, तो ऐसे में मुर्गियों के बाल झड़ने का कारण क्या है और इस कारण का उपचार क्या है कि जिसके माध्यम से आपके मुर्गियों का बालों का झड़ना हो जाएगा कम, जिसकी वजह से आपकी मुर्गी दिखेगी अट्रैक्टिव और तंदुरुस्त और उसको मिलेगा अच्छा खासा यहां पर भाव। तो ऐसी परिस्थितियों में मुर्गियों के बाल क्यों झड़ते हैं, मुर्गियों के बाल झड़ने से किस प्रकार से हम रोक सकते हैं, इसके बारे में सटीक जानकारी यदि पानी हो तो इस वीडियो को यहां पर विस्तार से देख लीजिए। और कृपया आपसे विनती करता हूं कि यह वीडियो शुरुआत से लेकर यहां पर अंत तक जरूर देख लीजिए। और साथ ही साथ में दोस्तों आप सभी के लिए खुश खबर लेकर आया हूं कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से नया व्हाट्सएप ग्रुप ओपन कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में भारतवर्ष का कोई भी मुर्गी पालक भाई मुफ्त में जुड़ सकता है। और जुड़ने का है आसान तरीका कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, उस लिंक को जाकर टच कर दीजिए और इंडियन मुर्गी पालन के मुफ्त के व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़कर समय समय पर महत्वपूर्ण वीडियो पाइए और मुर्गी पालन में आने वाली तकलीफों तकलीफों को दूर कर लीजिए। और इसके साथ ही दोस्तों और एक खुशी की खबर है कि बहुत सारे मेरे मुर्गी पालक भाई थे, उनका कहना था कि सर हमें अच्छा खासा व्यवसाय करना है, हमें इस व्यवसाय से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है, लेकिन हमें फीड की मैनेजमेंट नहीं आती है, हमें मुर्गियों पर आने वाली बीमारी नहीं समझती है, हमें यहां पर कुछ भी आता और पता नहीं है, ऐसे में हमें आपका मार्गदर्शन चाहिए। तो आपके लिए खुशी की खबर कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात महाराष्ट्र की सीमाओं से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक, भारतवर्ष के 140 करोड़ की जनसंख्या के लिए मैंने लॉन्च कर दिया है दोस्तों इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम का यहां पर कंसेप्ट। इस कंसेप्ट ने आपको उत्पादन से लेकर बिक्री तक सहायता मिलेगी, जिसमें फीड का खर्चा घटाने की नई नई तरकीबें, जिसमें बीमारी आने से पहले क्या करना है उसकी जानकारी, बीमारी आने के बाद कौन सी दवा देनी है उसकी जानकारी, समय समय पर मुर्गियों का टीकाकरण, समय समय पर चूजों का टीकाकरण, हैचरी का इस्तेमाल करते हुए ज्यादा से ज्यादा चूजों का प्रोडक्शन, और जो माल हमारे पास तैयार होगा जैसे कि देसी मुर्गी का अंडा, चूजा, मुर्गी और मुर्गा, तो इनको मार्केट दिलाने के लिए दोस्तों बहुत ज्यादा प्रयास, यानी कि सभी प्रकार से आपको सहायता की जाएगी। तो ऐसे में दोस्तों यदि आपको हमारे इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से मार्गदर्शन चाहिए तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, वह भी केवल पाँच सौ रुपए के मासिक शुल्क पर। इसमें आपको पूरी पूरी जानकारी समय समय पर दी जाएगी, जिस माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से आपको कोई भी वंचित नहीं कर पाएगा।
आखिरी में आपको किस प्रकार से जुड़ना है तो इसके लिए संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। जैसे ही आप चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कॉल करोगे आपकी मेरे साथ बातचीत हो जाएगी। मैं फिर एक बार विस्तार से आपको समझाऊंगा। आपको ठीक लगे तो उसके बाद रजिस्ट्रेशन के लिए मैं मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर दूंगा, जो होगा बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ। इस पर पाँच सौ रुपये भेजकर आपको स्क्रीनशॉट यहाँ पर भिजवाना है। आपका स्क्रीनशॉट जैसे ही आ जाएगा तो हमारा काम वहाँ पर शुरू हो जाएगा। तो ये थी दोस्तों आपके लिए सबसे बड़ी ट्रेनिंग की कंसेप्ट कि जिससे आपको लाखों का मुनाफा कमाने से अब देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में कोई भी रोक नहीं पाएगा। तो दोस्तों यह थी कंसेप्ट ट्रेनिंग की। अब बात करते हैं कि मुर्गी मुर्गियों का बालों का झड़ना। तो देखिए दोस्तों, मुर्गियों का बालों का झड़ना कभी-कभी नेचुरल होता है, लेकिन कभी-कभी मुर्गियां आपस में लड़ती है, झगड़ती है, तो उससे भी दोस्तों उनके बाल झड़ने लगते हैं। ऐसे में बाल बहुत ज़्यादा झड़ गए तो मुर्गियां दिखने में ख़राब दिखती है और मुर्गियां यदि दिखने में अट्रैक्टिव ना दिखाई दे तो उनको दाम अच्छा खासा नहीं आता है। तंदुरुस्त मुर्गी हो और उसके बाल चले गए तो लोगों को लगता है कि इस मुर्गी पर कोई ना कोई बीमारी है, इसलिए लोग यानी कि कस्टमर मुर्गियों की खरीदारी नहीं करता है। ऐसे में आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। ऐसे में कुछ आपको दवाएं और कुछ ऐसी मैं आपको नेचुरल तरीके बताऊंगा जिसके माध्यम से आप अपनी मुर्गियों के बाल फिर एक बार यहाँ पर उगाओगे और बाल झड़ने से सौ प्रतिशत रोक पाओगे। तो सबसे पहले तरीका दवा का इस्तेमाल। तो दवा का नाम है दोस्तों मल्टी स्टार। तो ये जो दवा है दोस्तों इसका इस्तेमाल एक लीटर पानी में तीन एम एल करना है और तकरीबन आप कंटिन्यूस तीन दिन दोगे तो आपकी मुर्गियों के बाल यहाँ पर वापस आ जाएंगे दोस्तों। और उसी के साथ साथ अगर आपको मुर्गियों के बाल झड़ने से ही रोकने हैं तो पंद्रह दिन में दो बार अगर आप एक लीटर पानी में तीन एम एल इस मात्रा में समय समय पर मल्टी स्टार इस दवा का इस्तेमाल करोगे तो आपके मुर्गियों पर बालों का झड़ने का प्रकोप कम हो जाएगा और बालों का झड़ना ही कम होगा तो बाल उगने में भी उतनी दिक्कत यहाँ पर नहीं आएगी। उसके बाद दोस्तों मुर्गियों में ऐसा पाया गया है कि कैल्शियम की जो डिफिशियंसी है उससे भी बालों का झड़ना ज़्यादा होता है। ऐसे में अगर आप समय समय पर मुर्गियों को कैल्शियम का डोज दोगे, जैसे कि ओस्ट्रावेट दीजिए, इससे अच्छा मैं कहता हूँ अगर आप सहजल के पत्तों का, फलियों का, फूलों का, मूलियों के पास के कीड़े मकोड़े का इस्तेमाल करोगे तो मुर्गियों में कैल्शियम की जो डिफिशियंसी है वो भरकर निकल जाएगी और मुर्गियों का बालों का झड़ना यहाँ पर कम हो जाएगा। यानी कि कैल्शियम को भी आपको देना बढ़ाना है। उसी के साथ साथ दोस्तों आपको गोबर का जो खाद है वो जो सड़ा हुआ होगा तो वह एक गड्ढे में करके दोस्तों अगर उसमें समय समय पर गुड़ पानी मिक्स करके और बेसन पानी मिक्स करके हफ्ते में मारोगे तो इससे जो कीड़े मकोड़े केचुए वगैरह वहाँ पर पैदा होते हैं, अगर उनका सेवन मुर्गियाँ करेगी तो उनको वहाँ पर बाल झड़ने की समस्या से बहुत ज़्यादा रोकथाम मिलेगी, जिससे बालों का झड़ना कम हो जाएगा और जो बाल झड़ गए हैं वहाँ पर फिर एक बाल फिर एक बार बाल उग जाएंगे।
और साथ ही साथ में दोस्तों आपको यह बात भी पता होनी चाहिए कि जो लड़ना झगड़ना मुर्गियों के अंदर होता है उससे भी बाल वहाँ पर जो है दोस्तों वो निकाल देते हैं। ऐसे में फिर आपको क्या करना है कि गोबर के खाद का इस्तेमाल जो है करना है। अगर आप चार पांच गोबर के गड्ढे खोद सॉरी आप अगर आप चार पांच गड्ढे खोद कर उसमें गोबर का खाद डालोगे तो मुर्गियां डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी, आपस में लड़ने झगड़ने की समस्या कम हो जाएगी, जिसके माध्यम से मुर्गियों का बालों का झड़ना, मुर्गियों के पंखों का निकलना वहाँ पर जो है दोस्तों पंखुड़ियों का खत्म हो जाएगा, जिससे आपकी मुर्गी सही सलामत रहेगी और आपकी मुर्गियों का जो है दोस्तों अट्रैक्टिवनेस कायम रहेगा, जिस माध्यम से दोस्तों आपकी मुर्गियों को ज़्यादा से ज़्यादा भाव भी मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो आपकी सबसे बड़ी समस्या थी कि मुर्गियों के बाल झड़ रहे हैं तो उसको किस प्रकार से रोकना है और बाल ना झड़े इसके लिए क्या करना है, उपरोक्त वीडियो में मैंने पूरी जानकारी दी है। और भी कोई समस्याएं होगी तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर पूछ सकते हो। दोस्तों यही बारीक सारीक जो जानकारियाँ होती है छोटी बड़ी मैं मेरे ऑनलाइन सेशन में लेता हूँ, जिस माध्यम से मेरे साथ जुड़े हुए मुर्गी पालक भाइयों को दिक्कत का सामना करना नहीं पड़ता है। और इसकी वजह से दोस्तों समय समय पर ज्ञानवर्धन होने की वजह से वो अच्छी खासी कमाई एकत्रित कर रहे हैं। अगर आपको भी लाखों का मुनाफा है कमाना तो ऐसे में आपको इंडियन मुर्गी पालन के ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ना चाहिए, वह भी केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर, जहां पर आपको प्रोडक्शन से लेकर मार्केटिंग तक यानी उत्पादन से लेकर बिक्री तक पूरी पूरी जानकारी यहां पर दी जाएगी। तो इंडियन मुर्गी पालन के व्हाट्सएप ग्रुप के साथ भी आप जुड़ सकते हो। पहले ट्रेनिंग की बात करें तो केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। नसीब बदलने वाला नंबर है, यह अवसर बार बार नहीं मिलेगा, एक बार कॉल तो करके देखिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। और इंडियन मुर्गी पालन का जो व्हाट्सएप ग्रुप है कि जिसके साथ आप मुफ्त में जुड़ सकते हैं, तो उसके लिए एक ही काम करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, वहां पर जाइए, उस लिंक को टच कर दीजिए और तुरंत दोस्तों मुफ्त में इंडियन मुर्गी पालन के व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़कर समय समय पर महत्वपूर्ण वीडियो पाकर अपने फार्म को आगे बढ़ाइए। तो दोस्तों यह था पूरा वीडियो। आपकी कोई समस्याएं होगी तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। आने वाले वीडियो के माध्यम से आपके हर सवालात को यहाँ पर जो है दोस्तों सोल्यूशन के दौरान मैं दूर करूँगा। और दोस्तों पसंद आया होगा यह वीडियो तो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहाँ पर समय समय पर मिलता रहेगा। लेकिन शेयर आपका रहा होगा तो शेयर के लिए क्या करना है, personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल कर लिंक को शेयर कर देना है। और सब्सक्राइब रहा होगा तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि दोस्तों आप सभी को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक आप सभी को अपना ही मानता रहूँगा।
यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहाँ पर मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। Subscribe करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहाँ पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहाँ पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।